So hello welcome to this video. हम जानते हैं कि आपके पास टाइम बहुत कम ही कम है, लेकिन हम इस वीडियो में इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेंगे कि अगर आपने अब तक भी कुछ नहीं पढ़ा तो आपका पूरा यदि लगभग पंद्रह में दस, सात से दस तक आपके आ ही जाएंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो हमारा सबसे पहला अगर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लें तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इतना हो जाता है कि इसे सैम्पल पेपर में भी दिया हुआ है एंड इसके अगर ये डायरेक्ट क्वेश्चन ना आए तो इससे घुमा फिरा के भी क्वेश्चन दिए जा सकते हैं, जो कि बंगाल स्कूल के आपके जो भी ओरिजिन एंड डेवलपमेंट के बेसिस पे artistic feature and the ease of Indian theme of to promote Indian revivalism in art. अगर समझ में नहीं आ रहा कोई बात नहीं, आगे हम इसको डिस्कस कर लेंगे। And name your favourite artist and describe his art work. तो आपको बंगाल स्कूल में से इतना चीज़ तो आपको आना ही चाहिए किसी तरह भी। तो इसका जो MARKING SCHEME हमें Sample question paper में दिया हुआ है, अगर आप इसे इतना ही देख लेते हैं तो आपका वो इनफ है। तो वन मार्क्स आपको इसके लिए मिलेंगे, अ, मतलब सारे पॉइंट के लिए आपको वन वन मार्क्स मिलेंगे। एंड यहाँ पे साफ साफ उसमें लिखा हुआ है answer is accepted in two hundred words. तो आपको साफ साफ यहाँ से इतना तो पता चल गया कि आप इसे याद करके नहीं लिखने वाले, क्योंकि टू हंड्रेड वर्ड्स बहुत होता है फोर मार्क्स के लिए। तो अगर इसमें आपको अपने मन से स्टोरी बनानी ही पड़ेगी। तो यहाँ पे की पॉइंट्स यहाँ पे खुद इसने सैम्पल पेपर में सीबीएसई ने दिए हुए हैं, तो अगर आप उसे देख लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि आपके ये मार्क्स हाथ में है। तो बंगाल स्कूल में revival of Indian art, role of E V Havell and Abanindranath Tagore आप ये लिख देंगे। अ, इसका प्रॉपर नोट्स जो आई थिंक यूट्यूब पे अवेलेबल है, बहुत सारे वीडियोज़ में मैंने देखा है खुद। तो मैं बस यहाँ पे पॉइंट कवर करा रहा हूँ, मैं वो यदि जो भी टॉपिक है उसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा। यहाँ पे बस आप इस पॉइंट को देख लें तो आपका हो जाएगा। शिव एंड सती एंड वो जो अजंता एंड इलोरा वाला भी जो भी इन्फ्लुएंस उसमें दिख रहा था इंप्रेशन, उसे आप लिख सकते हैं उसमें, तो आपके वो फोर मार्क्स हंड्रेड परसेंट हो जाते हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट आ जाता है नंदलाल बोस। तो इसमें जो भी ये राइटर है, एक क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि Sample question paper अगर आपने देखा है तो उसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है किसी भी आर्टिस्ट के बारे में कुछ लिख दिया है एंड उसको आपको आर्टिस्ट और उसके पेंटिंग के बारे में बताना है। लेकिन अगर आप आर्टिस्ट का नाम ही नहीं पकड़ पाएंगे तो आपका वो जो क्वेश्चन है पूरी तरह से गलत होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन की उम्मीद की जा रही है जो कि टू मार्क्स या थ्री मार्क्स में एक हो सकती है। तो आप इसे देख लें। तो नंदलाल बोस का ये बारे में ये है कि पद्म भूषण उन्हें मिला हुआ था। राज राम गोपाल विजयवर्गीय के बारे में इन्हें पद्मश्री मिला हुआ था एंड एम एफ हुसैन जो थे इनको ये तीनों मिला हुआ था। तो नंदलाल बोस ने जो क्या था एक पेंटिंग बनाई थी जिसका I think Shiv and सती वाला नंदलाल बोस ने बनाया था, जिसके लिए उन्हें पद्म भूषण मिला हुआ था। एंड राम गोपाल विजयवर्गीय इन्होंने आई थिंक जो बनाया था वो आप कमेंट सेक्शन में जाके लिख देंगे। एंड एम एफ हुसैन इन्होंने जो बनाया था वो मदर टेरेसा था। तो इन्होंने कौन सी पेंटिंग बनाई थी ये इतना आपको पता भी होना चाहिए, क्योंकि कल एग्जाम है एंड आपको ये पता होना चाहिए। जिन्हें नहीं पता तो कमेंट में जाके देख लेंगे, मैं वहाँ पे भी लिख के डाल दूंगा। तो यहाँ पे देख लें, आ, ये अगर तीन पॉइंट अगर आपके हाथ में है तो आ, कोई भी आर्टिस्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा ये बोलेगा कि पैब्लो पिकासो ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो वो एम एफ हुसैन को कहा जाता है, मदर टेरेसा की जो इन्होंने पेंटिंग बनाई थी उसके लिए।
Known as the father of nationalist art movement Abanindranath Tagore, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में मैंने लिखा है तो आप इसे देख लेंगे। Known as the father of nationalist art movement, तो ऐसे भी दे सकता है, कोई आर्टिस्ट थे उन्हें father of nationalist art movement और लाभला कुछ लिख देगा उनके बारे में, और आपको उनके उनके आर्टिस्ट का नाम एंड उनके बारे में कुछ डिस्क्राइब करना होगा एंड उनकी जो पेंटिंग थी उसे डिस्क्राइब करना होगा। तो इनका था जर्नीज एंड, तो आप ये देख लेंगे। And father of folk resonance, ये Sample question paper में दिया है, जिसे जामिनी रॉय ने लिखा है, जो कि I think children and mother, mother and children जो इनकी पेंटिंग थी उससे रिलेटेड ये जामिनी रॉय हैं। तो इस चीज़ को आपको दे सकता है। एंड अगर आपको इतना पता है तो हंड्रेड परसेंट आपके हैं। एंड वो जो एक National Flag है, National Flag से तो हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन तो आएगा ही, या फिर थ्री मार्क्स में पूछ दे या फिर फोर मार्क्स में पूछ दे, थ्री और फोर मार्क्स में ये आएगा ही आएगा। तो यहाँ आपके लगभग दस मार्क्स के हो गए। एंड अगर आपने National Flag के बारे में नहीं देखा है तो मैंने उस पर वीडियो बनाया हुआ था, तो आप उसे जाके देख लेंगे। यहाँ पे वो वीडियो नीचे आप चैनल पे जाएंगे तो वहाँ पे वीडियो सेक्शन में आपको ये वीडियो मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे इसको हो सके तो कमेंट सेक्शन में भी लिंक डाल दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। एंड ये जो आपका आर्टिस्ट के बारे में एक ही वीडियो मैंने सारे आर्टिस्ट को कवर कर रखा था, तो उसे भी आप देख लेंगे तो हो जाएगा। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। तो all the best for your tomorrow exam. और इसके बाद भी हम मैं ट्राई ट्राई करूँगा कि एक दो और वीडियो डाल दूँ। अगर आपको हेल्पफुल लगे ये वीडियो तो hit subscribe button and just like the video. Till then take care and bye bye.